हेलो बच्चा लोग, this is Gopal sir and welcome to Edu Boosters. आज हम डिस्कस करेंगे जो हमारा टॉपिक चल रहा है बीएससी थर्ड ईयर के लिए Apiculture, जो सबके लिए इंपॉर्टेंट होगा बेटा। A P E L T U R E, apiculture. यहाँ Apiculture का जो एक टॉपिक अब हमारा लास्ट बचा हुआ है, जिसमें हमने बहुत सारी चीज़ें अब डिस्कस कर ली हैं। तो यहाँ पे बात जो करने वाली पॉइंट है Apiculture में, अब हमको पढ़ना है मेथड। I mean अगर हम बात करें हेडिंग क्या होगा, तो मेथड ऑफ, यहाँ होगा methods, methods of bee keeping, bee keeping, या फिर एग्जाम में कुछ भी पूछ सकता है, रिपीटेड क्वेश्चन है, आया हुआ है इसलिए हमको पढ़ाना पड़ा। बी कीपिंग या फिर Apiculture डायरेक्ट कर सकते हो। तो ध्यान देने की बात यह है कि यहाँ पे हमने Apiculture तो पढ़ लिया, सब कुछ पढ़ लिया, लेकिन मेथड नहीं पढ़ा कि आखिर मधुमक्खी के पालन की विधि क्या है, कैसे इसको पाला जाता है। हम लोगों ने शहद निकालना सीख लिया, शहद देख लिया, सब कुछ देखा, लेकिन एक्चुअली जो देखने वाली चीज़ें थी वो मेथड था कि मधुमक्खी का पालन आखिर होता कैसे है, किस विधि से होता है। पुराने ज़माने में अगर इसकी बात की जाए Apiculture की, तो ये एक हम लोगों की एग्रीकल्चर है, लेकिन ये एंशिएंट एग्रीकल्चर है, हम लोगों की आज की खेती नहीं, ये बहुत पहले की खेती है। जरा इसकी हिस्ट्री हम जानने की कोशिश करें तो ये है क्या, जब पहले के टाइम में क्या होता था कि गन्ने के रस के बारे में उतना मालूम नहीं था और चीनी गुड़ का वो निर्माण नहीं हुआ था, तो मीठे बनेंगे नहीं, चीनी गुड़ भी नहीं था। तो इसके पहले कहीं ना कहीं मधु के हेल्प से जो शहद मिलता था, शहद को मीठे के जगह पे यूज किया जाता था। तो शहद पहले से ही बिजनेस पर्पज से नहीं, लेकिन एक हम लोगों के एग्रीकल्चरल मेथड के लिए बहुत यूजफुल रहा है। तो शहद क्यों यूज करते थे, क्योंकि चीनी और गुड़ नहीं था, तो इसको पहले लोग शहद को यूज करते थे अपने मीठे के लिए, और जहाँ पे इस मीठे का यूज ये हम लोग करते हैं वहाँ शहद का यूज होता था। बाद में इसको थोड़ा लेवल बढ़ाया गया, ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया, कनाडा और देशों में इसको बहुत ज़्यादा लेवल पे बढ़ाया गया और पालन शुरू किया गया। और इंडियन के हिसाब से तो ये ऑलरेडी बहुत पुरानी रही है, जो हम लोगों के एग्रीकल्चर की एक मेथड कही गई। अब तो ये बिजनेस का भी बड़े स्तर पे रूप ले चुका है। अगर हम बात करें इसके मेथड की, तो यहाँ पे दो मेथड यूज होते हैं। सॉरी कुछ तो है यार, चलिए कोई नहीं। यहाँ दो मेथड यूज किया जाता है। एक है, पहला है इंडाइजेनियस मेथड, इंडाइजेनियस इंडाइजेनियस मेथड हो सकता है मैं मिस्टेलिंग, सॉरी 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 हमारी स्पेलिंग थोड़ी मिस्टेक हो, हो सकता है, जैसे ये हम बता नहीं सकते श्योर कि होगा ही, बट अगर होगा तो कोई नहीं, आप लोग सुधार लेंगे या फिर हम थोड़ी देर बाद सुधार देंगे। इंडाइजेनियस मेथड था और उसके बाद दूसरा जो था जो अभी चल रहा है प्रचलन में है, इसको बोलते हैं मॉडर्न मेथड, मॉडर्न मेथड। तो यहाँ पे अगर हम बात करें इन दोनों की, इंडाइजेनियस मेथड क्या है, जरा स्पेलिंग हम एक मिनट मिला रहे हैं। Indigenous, I N D I G E N N E O U S है ना, हाँ करेक्ट, हाँ चलते हैं आगे। तो इंडाइजेनियस मेथड है क्या, ये एक बहुत पुरानी विधि है जो पहले यूज की जाती थी। ये पुरानी के साथ साथ अनप्लान मेथड था, यहाँ पे कोई प्लानिंग नहीं की जाती थी कि नहीं हम लोगों को यहाँ पे इसी दीवार के कोने पे मधुमक्खी का पालन करना है या फिर इस पेड़ पे पालन करना है या इस घर के यहाँ पे कोने पे पालन करना है, कोई निश्चितता नहीं रहती थी। मधु उड़ के आते थे, अपना छत लगाते थे, वहां से ये लोग शहद को कलेक्ट करते थे, अपना यूज करते थे। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम थी, अनप्लान था, कोई निश्चितता नहीं रहती थी, कहीं पे भी ये अपना छत लगाते थे, इनको ये लोग जाते ह्यूमन बीइंग अपना यूज करने के लिए ले लेते थे। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम क्या थी कि जब इनमें से हमको शहद निकालना होता था, I mean human being को, तो ये क्या करते थे, धुएं का सहारा लेते थे या आग जला देते थे, जिससे छत के अंदर जो भी larva, pupa, male, female, queen, worker, drone जो भी रहते थे वो कहीं ना कहीं कुछ भागते थे, कुछ मर जाते थे, कुछ अंदर मरते थे और कुछ बाहर मर जाते थे। एक छत की लगभग सारी पीढ़ियां खत्म हो जाती थी। तो यह बहुत बड़ा रिस्क था कि धीरे धीरे ऐसे करते करते तो पूरे छत को बर्बाद करते हुए क्या है, मधुमक्खी की भी प्रजाति खत्म की जा सकती थी ऐसे। तो यह मेथड कहीं ना कहीं एक बहुत ही हार्मफुल इफेक्ट लेके मधुमक्खी के ऊपर आया, जिसका बहुत नुकसान हुआ मधुमक्खियों को। और बाद में इस चीज को डेवलप किया गया और डेवलप करने के बाद क्योंकि उसको देखा गया कि अगर हम ऐसे ही करते रह गए कुछ एरिया से मधुमक्खी भी गायब हो जाएंगे, और हुए भी। बाद में हर एरिया को देखा गया कि वहां पाए जा रहे हैं, यहाँ क्यों नहीं, तो वो लोग समझ गए कि हम लोग क्या करते हैं, अनप्लान है, यहाँ पे है और इसको धुआं कर दे रहे हैं, मार दे रहे हैं, मार के यहाँ से हम सारी चीजों को निकाल ले रहे हैं, बाकी तो यहाँ जितनी इनकी पीढ़ियां थी वो तो मर गई, अगला छत कौन बनाएगा, अगर कोई आना भी चाहेगा तो वो जान जाएंगे कि इस एरिया में खतरा है, नहीं जाना है। तो इस हिसाब से ये मेथड कहीं ना कहीं डेंजरस साबित होने लगा। किसके लिए, मधुमक्खियों के लिए, और उनके लिए साबित हुआ डेंजरस, तो साबित होना स्वाभाविक था किसके लिए, हम लोगों के लिए, क्योंकि हमारे मीठे के लिए सोर्स शहद था उस टाइम, और शहद अगर मधुमक्खी रहेगी तो शहद रहेगा और मधुमक्खी ही नहीं रहेगी तो शहद कहाँ से रहेगा। तो कहीं ना कहीं ये अनप्लान जो मेथड था, I mean indigenous method, ये रिस्केबल होने लगा।
और इसमें इसके साथ साथ प्रॉब्लम क्या थी कि प्रॉब्लम हमने पहले बोला कि ये अनप्लान था, एक तो अनप्लान, दूसरे क्या था, लास्ट कर दिया जाता था बी, बी को खो देना पड़ता था। यूज क्या करते थे यहाँ पे, स्मोक यूज करते थे, यानी धुएं की यूज करते थे या फिर फायर, आग लगा देते थे जिससे मधुमक्खियां मर जाएं, जल जाएं, भाग जाएं। तो ये कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा खतरा होने लगा इन लोगों को, मधुमक्खियों को। प्लस इसके साथ साथ जो छत में, यहाँ पे छत है, इस छत में एग भी होगा, लार्वा भी होंगे, प्यूपा भी होगा, सब कुछ होगा। और इनको क्या किया जाता था, इस छत को दबा के निचोड़ लिया जाता था, स्क्वीज किया जाता था। आई मीन जब इसको स्क्वीज करते थे तो स्क्वीज करने के बाद जो यहाँ पे ले लिए बाल्टी, और इस बाल्टी में क्या करेंगे कि शहद को निकालेंगे। तो स्क्वीज करके जब ये शहद यहाँ से निकलेगा बेटा, तो ये बाल्टी तो भर गई, चलो शहद से ये बाल्टी भर गई, लेकिन इसमें एक समस्या और थी, कहीं ना कहीं इनके अंडे का भी रस था, इनके अंडे का रस था, मधुमक्खी मर गई है उसका भी रस था, सबका रस मिक्स करके वाह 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 क्या टेस्टी सा शहद बनता था। ये आप फील कर सकते हैं, मतलब, मतलब सारी चीजें ये कैसी होती थी, प्योर क्या था, प्योर हनी नहीं हो पाता था, इम्प्योर हनी कलेक्ट करते थे जिसमें बहुत सारी इम्प्योरिटीज पाई जाती थी। ये सबको धीरे धीरे समझ में आने लगा कि यहाँ पे इस शहद में इम्प्योरिटीज हैं, इसको दूर करने के लिए जो मेथड अपनाया गया वो क्या था, वही मेथड आज भी यूज किया जा रहा है, जिसको बोला गया क्या बेटा, मॉडर्न मेथड। मॉडर्न, मॉडर्न जो मेथड था इसमें बहुत सारे टेक्निक अपनाए गए। जो पहला था, पहला था typical, typical movable hives, typical movable hives, movable hives. दूसरे पे था, दूसरा पॉइंट है queen excluder, queen excluder. Then इसके बाद थर्ड पॉइंट था बेटा, अगर हम दो के बाद थर्ड पे बात करें तो हनी एक्सट्रैक्टर है, honey extractor, honey extractor. Then honey extractor के बाद चौथे पे है uncapping knife, uncapping knife. Uncapping knife के बाद है नेक्स्ट पॉइंट है आपका other equipments, other equipments.
जरा ध्यान दीजिएगा यहाँ पे क्या पॉइंट्स हैं, जरा इसको हटा दें। स्वास्थ्य अभी हमारा एक्चुअल में सही नहीं चल रहा है, फिर भी हमने सोचा है कि आप लोगों को क्यों ना पूरा पूरा नोट्स प्रोवाइड किया जाए बेटा, समझा दें, फिर हम टेलीग्राम पे अपने नोट्स को प्रोवाइड करते जा रहे हैं। पूरी वीडियो आप लोगों को समझाएंगे, हम पूरा नोट्स समझाएंगे, देन वन बाई वन अगर हो सकता है समय रहा तो हम बनाते चलेंगे। और कोशिश ये रहेगी कि पेपर हम कराएं, पेपर हमारा एकदम ध्येय बन चुका है कि हम पेपर सॉल्व कराएं। अगर हो जाता है पॉसिबल तो पेपर कराएंगे, नहीं तो हम इस ढंग से पढ़ाते हुए आप लोगों को टेलीग्राम पे सारा नोट्स प्रोवाइड करते जाएंगे। आप लोग हमारे टेलीग्राम पे जुड़ जाइए। और हमको तो नहीं लगता कि आप लोगों को नोट्स की नीड है, क्योंकि बहुत से बच्चे वीडियो देख तो रहे हैं लेकिन टेलीग्राम पे आए नहीं। हम जानबूझ के एक दो दिन तक नोट्स नहीं दिए थे टेलीग्राम पे, देखना चाहते थे कि बच्चे चाहते हैं या नहीं, लेकिन ना तो कोई कमेंट ना तो टेलीग्राम पे कोई उनका व्यू था कि सर नोट्स चाहिए। तो हमको नहीं लगता कि आप लोगों में कोई इच्छाएं बची हुई है नोट्स के लिए। ठीक है, आप लोग पढ़ना चाहते हैं आप लोग ऐसे भी पढ़ सकते हैं, बट नोट्स जिसको चाहिए वो जा सकता है टेलीग्राम पे, वहां पे आप लोगों को मिल जाएगा बेटा। तो चलते हैं यहाँ पे हम देखते हैं टिपिकल मूवेबल हाइव्स। अगर हम बात इसकी कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या है कि कुछ ऐसी चीजें मॉडर्न मेथड में यूज की गई। आई मीन एक छत बनाया गया ऐसा जिस छत को यहां से वहां हटाया जा सके, सीजन के अनुसार इसको यूज किया जा सके। इसके लिए इंपॉर्टेंस था कुछ फ्लोरा और कुछ प्लेसेस जरूरी थे, जो बगीचे टाइप का हो, छांव हो, चिड़चिड़ाती धूप न जाती हो। जैसे ऐसा तो है नहीं कि रेगिस्तान में ले जाके हम अपने हाइव को रख देंगे, या फिर लद्दाख के हेमिस जो नेशनल पार्क है उस पर नहीं ना रख देंगे बर्फीली मैदान में, वहां तो हम रख नहीं सकते। तो ऐसा एरिया जहां बगीचे हो, थोड़ी ठंड का वातावरण हो और वहां पेड़ लगभग नीम के हो, शीशम के हो, जामुन के हो, आसपास गुलाब हो, लीची हो, ऐसे पौधे हो जिससे रस पुष्प। तो चलते हैं बच्चे हम लोग यहाँ बात करते हैं मॉडर्न मेथड में हमने देखा यहाँ चार होते हैं, एक होता है टिपिकल मूवेबल हाइव्स, एक होता है क्वीन एक्सक्लूडर, एक होता है क्या honey excluder extractor, then uncapping knife और होता है अदर इक्विपमेंट। यहाँ पे अगर हम बात करें बच्चा तो हमने पहले ही बोल दिया other, O T H E R, other equipment. हमने बोला था कि Method of Bee keeping या Apiculture में हम लोगों को जरूरी था, पहले ही हमने सारी चीजें बता दी, प्लस एरिया भी जरूरी होता है जहां पे ऐसे पेड़ हो, नीम हो, पीपल हो, शीशम, पीपल नहीं सॉरी, नीम हो, शीशम हो, अमरूद हो, प्लस एरिया में रोज हो, ऐसे रोज के हो, फिर जामुन हो, इन सब के पौधे से क्या होता है नेक्टर मिल जाता है, और सरसों का पौधा जिससे पॉलन वॉलन भी मिलता रहे, पुष्पों का पौधा हो तो फायदा मिलता है शहद कलेक्ट करने में मधुमक्खियों को। जो मॉडर्न मेथड की बात करेंगे तो पहली पॉइंट पे आता है बेटा टिपिकल मूवेबल हाइव्स। जो टिपिकल मूवेबल हाइव्स है अगर इसका डायग्राम जरा देख लें तो इस डायग्राम को देखने के पहले एक चीज हम थोड़ा सा अपने दिमाग से सेट किए हुए हैं, आप लोग भी, क्योंकि डायग्राम की नेमिंग बहुत बच्चे भूल जाते हैं और वही नेमिंग इसकी हेडिंग भी है, याद रखिएगा। तो हम कर देंगे तीस बीस तीस बीस, इसका मतलब ये बीसी एक साथ रहेगा, तीस बीस बीबी, बीबी भी एक साथ रहेगा। मतलब कोई ऐसे हो कि कोई ऐसा पर्सन हो तो ये पर्सन यही है जिसमें तीस बीस बीबी साथ में हो, बस हो गया डायग्राम इसका क्लियर। तीस बीस बीबी कैसे हो, साथ में हो। अब इसका हम डायग्राम आपको फ्लो कर देते हैं, बाकी एक्चुअल जो डायग्राम रहेगा वो हम दिला देंगे, आप लोगों को मिल जाएगा। हम ऐसे ही डायरेक्टली एक डायग्राम देख लेते हैं। तो अगर हम बात करते हैं, अरे प्यारा सा डायग्राम तो नहीं ना बना सकते बेटा, लो अच्छा, अगर हम ऐसे कर दें, ये ये ऐसे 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 हो गया शायद ऐसा, ये है सही। ये एक स्टूल की तरह शेप देना था, बस स्टूल की तरह शेप दे दीजिए, बस हो जाएगा। जिसपे क्या होगा कि सारी बाहर रखी रहती है, तो ये हो गया एक प्रकार से इसको कह सकते हैं, ये हमारा यस फार हो गया स्टैंड, यस फार तीस बीस बीबी साथ में, तो साथ में लगा दीजिए ये यस फार स्टैंड हो गया, जो यहाँ पे टिपिकल हाइप्स वाला पहला पॉइंट होता है, इसमें भी हेडिंग है कुछ, तो ये हो गया स्टैंड, ये सब स्टैंड है। और इसी पे अगर हम बात करें तो कुछ इस ढंग से ऐसे हम पहली एक प्लेट बना देंगे, पहली एक प्लेट बना देंगे। देखो बेटा रफली डायग्राम दे रहे हैं क्योंकि इतना टाइम लेके नहीं चलना है इस पे, क्योंकि बहुत ज्यादा टाइम अगर हम खर्च कर देंगे तो बहुत प्रॉब्लम होगा। ये एक पहली एरिया हो गई जो एक प्लेट की भांति हम कर देंगे। तो ये बीबी का मतलब हो गया ये बॉटम बोर्ड, ये हो गया बॉटम, बॉटम बोर्ड, ये है बॉटम बोर्ड, जहां पे इस बोर्ड पे जैसे होता है ना स्टैंड होता है, उसके ऊपर एक पूरी लगी रहती है, उसके ऊपर कोई भी सामान ला के रख दे, स्टूल पे जैसे हम कूलर रख दें या फ्रिज रख दें वैसे ही। फिर इसके ऊपर एक बड़ा सा चेम्बर, ये बड़ा वाला चेम्बर, ये हो गया चेम्बर। तो इसको हम बीसी का मतलब बोल देंगे ब्राइड चेम्बर, ये हो गया ब्राइड चेम्बर, ये हो गया ब्राइड चेम्बर, ठीक। इस ब्राइड चेम्बर के बाद एक ऐसा एरिया बना देते हैं, ये थोड़ा सा ऐसा हो गया, इसको ऐसे ऐसे कर देंगे, ये हो गया। यस का मतलब होता है ये वाला सुपर कवर, सुपर कवर या सुपर बोलते हैं, और ये वाला हो गया इनर कवर, ये है इनर कवर।
इनर कवर, ये सुपर ही बोला जाता है, वैसे सुपर कवर हमने बोल दिया। फिर इसके बाद आता है इन सबको एकदम ऐसे करके ऐसे प्रोटेक्ट करने के लिए, ये फॉर प्रोटेक्शन कर सकते हैं, जिससे आपको ये दिखलाई दे कुछ इस ढंग से ऐसे ऐसे कर दो, जैसे छत पे नहीं होता किसी चीज को कवर करके रखने के लिए, जो जिससे पानी वानी ना इसमें आने पाए अंदर, पानी ऊपर गिरे और नीचे चली जाए, तो इसको बोलते हैं टॉप। ये हो गया टॉप कवर, ये हो गया टॉप कवर। जो सबसे ऊपर होता है बेटा वो होता है टॉप कवर, जहां पे बारिश आती है और बारिश की बूंदें इधर से उधर निकल जाती है, अंदर नहीं जाने पाता। जस्ट इसके नीचे होता है इनर कवर, जहां पे छिद्र होती है छोटी छोटी जालीनुमा, जिससे हवाएं अंदर की तरफ जाती हैं और कोई निकल नहीं पाता। लेकिन और ब्रेड वाले चेंबर को ऐसे कवर करके और इनके बीच ऐसे कवर करके रखने वाला, दोनों को एक दूसरे को घेर के रखने वाला सुपर होता है। ये होता है सबसे बड़ा चेंबर, जिसको ब्रैड बोला जाता है। इसमें कुछ ऐसे प्लेट बन जाते हैं जहां पे ये क्या करते हैं, मोम के प्लेट बना लेते हैं, वर्कर आती रहती है इसमें और <coughs> सॉरी वर्कर इसमें से आ सकती है, जा सकती है। और अपना क्यों वर्कर को ऐसी फैसिलिटीज दी गई, क्योंकि वर्कर आएंगे जाएंगे नहीं तो यहाँ शहद का फॉर्मेशन कैसे होगा, इसलिए वर्कर यहाँ से निकल के आती है जाती है, फूलों से रस लेके फिर आएंगी। लेकिन इसकी शेप ऐसी होगी कि इसमें से क्वीन नहीं निकल पाएगी। अगर क्वीन निकल जाएगी छत से तो सारा मैटर ही बेकार हो जाएगा, इस वजह से क्वीन नहीं निकल पाती है। ब्रैड चेंबर क्या होता है, इनके बच्चों और वर्करों के लिए इसलिए बना होता है। Then हम बात करेंगे बॉटम बोर्ड की, जो सबको एक बेस प्रोवाइड करता है, स्टैंड क्या है, सपोर्ट प्रोवाइड करता है। I hope आप लोगों को ये सारे पॉइंट भी डायग्राम एकदम क्लियर हो गया होगा। डायग्राम अच्छा सा दे देंगे और आप कहीं से पा सकते हैं तो बनाइएगा, या फिर टेलीग्राम पे हमारे आइए, वहां पे सारा नोट्स आपको ये सारा हम प्रोवाइड करेंगे। चलते हैं आगे। इसके बाद है क्वीन एक्सक्लूडर। क्वीन एक्सक्लूडर क्या है, यहां पे अगर हम बात करें तो ये ऐसा बना होता है जिसमें से क्या है कि रानी एक तरफ हो जाती है और सारी छत से वर्कर इधर उधर निकाल लिए जाते हैं और किसी को नुकसानी नहीं होता है। रानी एक ही जगह पड़ी रहेगी और वर्कर जो इसके हैं वो छत के बाहर जा सकते हैं, रानी को एक साइड किया जा सकता है, इसलिए इसको बोला जाता है क्वीन एक्सक्लूडर। Then आता है हनी एक्सट्रैक्टर। अगर हम बात करें, सॉरी एक मिनट वीडियो रोकिए, सॉरी बच्चा थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया। तो चलते हैं यहाँ क्वीन एक्सक्लूडर। हमने क्या बोला कि ये ऐसा बना होता है शेप इसका, जिसमें से क्या होता है रानी नहीं निकल सकती, बाकी वर्कर यहाँ से वहां आएंगे जाएंगे। तो इस छत का मॉडर्न मेथड में जो यूज किया गया है इसका यही फायदा होता है कि वर्कर चाहे जहां जाएं वो सारी चीजों को कलेक्ट करके ला सकते हैं, लेकिन रानी यहाँ से निकल नहीं सकती। अगर रानी निकल जाएगी तो सबके सब चले जाएंगे। प्लस ड्रोन को भी यहाँ बंदी बना के ही समझ लो रखा जाता है, क्योंकि रानी को अगर फर्टाइल करना है तो करे और नहीं करवाना है तो भी वो हेल्प करने के लिए रहता है। लेकिन रानी निकल जाएगी तो यहाँ वर्कर नहीं आने पाएंगे, इसलिए रानी को क्या किया जाता है वहां पे रखा जाता है, बाकी आते जाते रहते हैं, इसलिए इसको बोला जाता है क्वीन एक्सक्लूडर। Then हम बात करेंगे दूसरी पॉइंट की, तो यहाँ हनी एक्सट्रैक्टर।
इसका शेप ऐसा होता है कि छत में, यहाँ पे छत में कोई बिना नुकसान किए ही शहद जो बनती है वो नीचे की तरफ एकत्रित होनी, होती रहती है और एकत्रित हुए शहद को आसानी से हम पूरे कॉम्ब को निकाल सकते हैं। कॉम्ब को निकालेंगे दूसरे जो हमारे मॉडर्न ये बना हुआ है मेथड, मॉडर्न मेथड में जो हमारे पास दूसरा बना हुआ जो हमारे पास ये टेक्निक है, इस टेक्निक में ले जाके अपने हाइव को हम फिर से वहां सेट कर देंगे और जो हमारे पास शहद है, ये जो हमारा पुराना टेक्निक था इसमें से हम शहद निकाल सकते हैं। निकालने के बाद फिर इसको एज रख सकते हैं, दूसरा फिर हम कहीं से हाइव लाके इसमें सेट कर देंगे रानी को। रानी क्योंकि छत में ही हमारे है, रानी रहेगी तो वर्कर फिर से वहां घूम फिर के आएंगे आएंगे। तो ये मेथड अपनाया जाता है। इससे यहाँ हनी एक्सट्रैक्टर का जो रोल है, ये शहद को इजीली निकाल के हम कॉम्ब को बिना नुकसान पहुंचाए। देखो अभी यहाँ पे क्या हो रहा था, यहाँ जब हम शहद निकालते थे तो लार्वा, प्यूपा, एग और जो मधुमक्खी थी, रानी थी, वर्कर थे, सबको हानि हो रहा था। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम इसमें बात कर रहे हैं बेटा बेटा तो यहाँ पे न तो रानी को हानि पहुंच रहा है, न तो वर्कर को, न तो मतलब इसमें जो भी एग, लार्वा, प्यूपा है, किसी को हम बिना हानि पहुंचाए। क्यों? क्योंकि सबके सब तो छत में है, बाकी हमारी शहद टपक के नीचे आ रही है। देन अगर हम बात करें तो यहाँ पे अनकैपिंग नाइफ है। अनकैपिंग नाइफ का रोल क्या है, जो छत होता है, आई I mean mean जो कॉम्ब होता है, इस कॉम्ब का जो शेप होता है ये कुछ हेक्सागोनली बन जाता है। ऐसे हेक्सागोनली शेप ये बना लेते हैं और थोड़े लंबे से गैलरी नुमा अपना बना के रखते हैं। ये गैलरी नुमा बना के रखे और यहाँ पे एक मोम की कैपिंग करके रखते हैं ये सब। तो इसी में रोल होता है इसका, इसकी कैप को हटाने या फिर कैप को लगाने के लिए, और छत को इसी नाइफ के द्वारा क्या करते हैं, इधर से उधर हटाने के लिए। इससे इसको बोला जाता है अनकैपिंग नाइफ। इस नाइफ के थ्रू क्या होता है, इस कॉम्ब में जो भी कार्यक्रम करना होता है इसी के थ्रू किया जाता है। इसके मोम को इधर से उधर हटाना या फिर इसके छत को रिपेयर में लगाना, मोम से चिपकाना, भरना, ये सारी चीजें अनकैपिंग नाइफ के थ्रू की जाती है। देन आता है अदर इक्विपमेंट्स। अगर हम इस छत पे काम करने जा रहे हैं तो हमारे पास एक स्पेशल क्लॉथ होना चाहिए, शूज होना चाहिए वैसा, ग्लव्स होना चाहिए, लेदर ग्लव्स होना चाहिए, नाइफ होना चाहिए, एक प्लेट होनी चाहिए, एक बाल्टी होनी चाहिए, कुछ टूल्स होने चाहिए, मतलब कुछ ऐसे इक्विपमेंट होने चाहिए जिससे हम इजीली शहद को निकाल सकें और यहाँ से अगर मध हमारे ऊपर अटैक भी करे तो कोई प्रॉब्लम ना हो। इस वजह से ऐसे चीज़ों को भी यूज किया जाता है जिसे अदर इक्विपमेंट बोलते हैं, जैसे हैंड ग्लव्स हो गया, शूज हो गया, जिसको फिर फेस मास्क या फिर फेस कवर लेके जाना होता है। प्लस एक हमारे पास एक प्लेट होनी चाहिए जिसमें हम कलेक्शन कर सकें हनी का। एक ऐसी प्लेट होनी चाहिए जिसमें हम इजीली कॉम्ब को रख सकें, फिर कॉम्ब को वहाँ सेट कर सकें। तो ये सारी चीज़ें हमारी अदर इक्विपमेंट में आती हैं बच्चा। देन हमने यहाँ पे अगर देखने की वो की कि हम क्या इसमें पढ़ रहे थे और क्या चीज़ें हमारी प्रॉब्लम में आई या फिर इसका क्या फ़ायदा था, क्या हानि था, तो हमको ये क्लियर हो जाना चाहिए।
कि इंडाइजेनियस मेथड जो था इसके बहुत सारे ड्राबैक्स थे। आई I mean mean, मधुमक्खी का तो बहुत सारा नुकसान ही था, इनकी पीढ़ियों का नुकसान ही था, इनके बच्चों का नुकसान ही था, लार्वा, अंडा, प्यूपा सब नाश हो रहे थे, सब एक प्रकार से जा रहे थे। लेकिन अगर हम मॉडर्न मेथड की बात करें तो ये कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा यूजफुल रहा, जहाँ पे प्योर शहद को कलेक्ट किया जा सकता है, प्योर हनी पाया जा सकता है, जबकि यहाँ पे क्या था, इम्प्योर हनी पाई जा सकती थी। यहाँ पे हम अपने आप को भी सेफ रख सकते हैं, इन्वायरमेंट को सेफ रख सकते हैं, प्लस किसी जीव को हानि नहीं पहुंचा सकते, जबकि यहाँ पे हानि पहुंचाया जा रहा था। यहाँ पे हम मधुमक्खी को बिना नुकसान पहुंचाए, इनकी पीढ़ी को बिना मारे हम शहद को कलेक्ट कर सकते थे। प्लस ये हम सीजन के अनुसार कलेक्शन कर सकते हैं, हम अपने एरिया में कलेक्ट कर सकते हैं, हमको जितनी नीड है उतना कलेक्ट कर सकते हैं। हमको शहद की कलेक्शन के लिए अगर पूरी एक रेंज बना ले, ऊपर से छांव लगा दे, तो बारिश का या मौसम का बिना नुकसान हुए, क्योंकि मौसम का भी नुकसान इन्वायरमेंटल इफेक्ट इन पे पड़ सकता है, लेकिन इन पे नहीं ना पड़ सकता। इनको हम ऐसा एरिया प्लेस करवा दे जिसके ऊपर ऊपर ढकवा के रख दे, नीचे हमारा पूरा रखा रहे, इनकी सब की सब क्या रखे रहे, ये जो हमारा मूवेबल हाइव है इसको हम चारों तरफ ऐसे रखवा दें और रखवाने के बाद इसमें मधुमक्खी की पालन शुरू करवा दें, तो बहुत सारे छत का हम निर्माण करवा के एक ही छोटे से प्लेस में बहुत सारे शहद का कलेक्शन भी कर सकते हैं। आई होप आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा बेटा, और प्लीज जो समझ में आए तो लाइक जरूर कर देना, और नोट्स के लिए टेलीग्राम पे जाएं, टेलीग्राम पे जुड़े, नोट्स हम इसका प्रोवाइड कर देंगे, और जितने लोगों को शेयर कर सकते हैं शेयर करिए। Thank you for watching my video.